Electricity Bill after lockdown, Electricity Bill के सारे सवालों के जवाब आपको इस वीडियो में मिलने वाले है हमारा जो previous वीडियो था How to Calculate Electricity Bill वस वीडियो पे बहुत सारे लोगों ने अपने सवाल पुछी थे या फिर कमेंट करके आपने doubt बताये थे तो इन सारे सवालों के जवाब में इस वीडियो में आपको देने माला हूँ अगर आपने वो वीडियो अभी तक नहीं देखा तो i button में link है description box में भी link है और comment section में भी link pin की गई है तो आप वो वीडियो भी पहले देख लिजे और फिर अगर वो वीडियो देखने के बाद अगर आपके doubt clear नहीं होते है कुछ doubt होता है तो इस वीडियो पे आ जाईए तो हम सीधा शुरू करेंगे doubt से दोस्तो तो एक comment आ गया था दोस्तो की billing unit में ही कुछ गड़बड की गई है जो की 161-200 में हमें unit आता था तो वो अभी इस जून के मैंने में सिधा 697 unit आ गए है तो इतने unit के से आए और अगर इसकी complaint करनी है तो कहा करनी है दोस्तो सबसे पहले अगर आपको complaint करनी है तो आपके nearest electric board में जाईए MACB office में जाईए वह आप complaint कर सकते है वह आपको explain कर देंगे कि आपका bill कितना आया है लेकिन मैं पहले suggest करूँगा एक बार आपना meter reading चेक किजिए दोस्तों अगर वो बराबर होगा consumption आपका बहुत सारा हुआ होगा तो ठीक है अगर नहीं हुआ होगा तो फिर आप MACB office में जा सकते हैं अगला सवाल हमें आया था वो वीडियो देखने के बाद की तो जून 2020 को आपका bill 7,378 है क्या तो जी हाँ दोस्तों अगर average payment जो मेंने 1500 थी वो मैंने ओरड़ी पे की थी वो माइनस करके मेरा जो bill था वो था 7,378 कुछ लोगों को लग रहा था उसमें से माइनस होना चाहिए जो की average amount है लेकिन नहीं जो average amount मिलकर था साड़े 9,000 का bill था वो बाद में 1500 माइनस करके वो 7,500 हो गया था और एक positive comment आया था बहुत अच्छा उन्होंने लिखा था कि good video there was lengthy discussion on this MECB bill topic on our whatsapp group this video gives a clear idea we'll share this तो बहुत बहुत धन्यवाद आपका कि आपने ये video share किया और आपको ये video helpful लगा इसलिए आपका बहुत बहुत थैंक्यू ऐसे ही comment करते रहना motivation मिलता है दोस्तों उसके बाद एक हमारे विवर थे उन्होंने कहा कि sorry but this calculation is not able to help me as the result difference is about 1000 रुपीज तो दोस्तों मैंने आपको कहा था कि सो दोसों का ज्यादा से ज्यादा आपको जो difference है वो मिल सकेगा लेकिन हमारे भाई को मिल गया 1000 रुपीज का difference तो मैंने उनको comment भी किया था आपका स्टेट कुन सा है for example महाराष्ट्रों का तो महाराष्ट्र वो हमें भेज दीज हम एक बार आपको बिल calculate करके बेज देंगे तो और अगर एसे ही आपको कुछ doubt होंगे तो आप हमें comment में जरूर बताना हम आपके पूरी help करेंगे दोस्तों अगला और एक comment है था positive comment और इनका केना यह था कि unit price बढ़ाने की कुछ भी अभी situation नहीं है क्योंकि lockdown अभी चल रहा है अभी new prices रखने की कोई भी जरूरत नहीं थी महावी तरह नहीं यह opportunity देखी और new charges apply किये तो और four months का जो overall bill है उसमें उसमें highest slab लगा के unit price उन्होंने calculate की इसा उनका केना था और इनका यह भी question था कि अगले मेने में भी कुछ ऐसे ही चार्जिस अपला होंगी क्या तो जी हाँ दोस्तों अगले मेने में भी कुछ ऐसे ही calculate होंगे charges अगर आपने वो वीडियो नहीं देखा है तो वीडियो एक बार देख लीजिए वस वीडियो में मेने आपको बहुत क्लियर calculation आपको बताया है दोस्तों अगले और एक वीडियो ने हमें comment किया था कि में सब्सक्राइब एवरी मन्थ आइस तो गेट 1200-400 रुपीज बट नाव एपरिल 2500 में 3800 जून 4200 एंड इस इस दबील अफ्टर ओल डिडिक्शन तो इसी के साथ और एक हमारे विवर ने comment किया था कि भाई सेम मेरा भी consumption हमेशा 161 होता है लेकिन इस मैंने 697 यूनिट भेज दिया तो दोस्तों मैं फिर से suggest करूंगा आप एक बार जो आपने लास्ट बील भारा था मार्च में भारा था बराबर वोसका रेडिंग देखिए वो रेडिंग फॉर लोगा 2000 और अगर अभी अभी जाके देखिए आपका मिटर का रेडिंग क्या है फॉर एक्जांपल अभी होगा 3000 तो क्या किजिए दोस्तों 3000 में से 500 यूनिट माइनस कर लिजिए यानि हो गए 2900 तो 2900 में से 2000 माइनस किजिए अगर 900 आपका जवाब आता है तो आपके यू दोटों का तो हमें कमेंट में बताना और वसी के साथ यह कुछ डाउट और बाद में हमारे बहुत सारे वीवरें उन्हों ने खा वेरी नाइस गुड इंफॉर्मेशन नाइस हमारे एक भाएने का ब्रीफ और इंफॉर्मेटिव वीडियो थैंक्स ब्रदर वेरी हेल्फू इंफॉर्मेशन थैंक्स ब्रो ग्रेट वीडियो सर यसे बहुत पॉजिटिव कमेंट हमें आ गए है इन सब का बहुत बहुत धन्यावाद यसे सपोट करते रही है और अगर कुछ डाउट होगा तो आप कमेंट में जरूर पुछना मिलते हैं अगले वीडियो में तब तक के लिए थैंक्यू